कि क्या भारत में लोकतंत्र बचा है। dhruv rathee इस वीडियो में भारत सरकार की तुलना नॉर्थ कोरिया से भी करते नजर आते हैं। क्या भारत में डेमोक्रेसी का अंत हो चुका है? इलेक्शन कमीशन के कामकाज पर भी सवाल उठाते हैं और dhruv rathee इतने सवाल उठा दिए जितना विपक्ष नहीं उठा पाया। वो काम पत्रकारों को करना चाहिए, वो काम dhruv rathee कर रहा है। लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए ये वीडियो बहुत जरूरी है। dhruv rathee नाम तो सुना ही होगा, YouTuber, vlogger, social media activist, इसके अलावा सामाजिक, राजनीतिक और पर्यावरण के मुद्दे पर अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो बनाते हैं और जो वीडियो ये बना देते हैं वो चर्चा का मुद्दा बन जाता है। इनके वीडियोस पर लाखों व्यूज भी आते हैं। इनके खुद के यूट्यूब चैनल पर 15 मिलियन से अधिक जो है वो सब्सक्राइबर्स हैं। जिस भी मुद्दे पर ये वीडियो बनाते हैं उस पर काफ़ी ये रिसर्च करते हैं। इनके वीडियोस में बहुत कुछ ऐसा होता है जिससे आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, बहुत कुछ जान सकते हैं। ले देकर मोटी मोटा लब्बो लुबाब ये समझ लीजिए कि एजुकेशनल वीडियो बना देते हैं और वीडियो जो ये बनाते हैं उसको काफ़ी लोग सराहते हैं, काफ़ी लोग पसंद करते हैं, इसीलिए तो इतने व्यूज़ आते हैं। अब जिस मुद्दे पर ये वीडियो बनाते हैं वो खुद ही एक मुद्दा बन जाता है। अभी भी इन्होंने एक मुद-, एक वीडियो बनाया है जो अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। dhruv rathee के हाल के वीडियो पर इतनी चर्चा क्यों हो रही है और इस पर इतना विवाद क्यों छिड़ा हुआ है, ये जानने और समझने के लिए आज हम यहाँ पर खड़े हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यूट्यूब पर ये जो वीडियो dhruv rathee ने डाला है वो यूट्यूब के खुद के कई रिकॉर्ड तोड़ चुका है। पाँच दिन के अंदर पंद्रह मिलियन से अधिक व्यूज आ चुके हैं और अभी भी लगातार बढ़ रहा है। आप ऐसे समझिए कि पंद्रह मिलियन का ये जो व्यूज आया है ये dhruv rathee के अपने यूट्यूब चैनल से आया है। इसके अलावा कई ऐसे सोशल मीडिया साइट्स हैं जिस पर इनके वीडियोस को लगातार शेयर किया जा रहा है, ट्विटर और न जाने कहां कहां। तो अब तक ये वीडियो न जाने कितने लोगों तक पहुंच चुका होगा, इनकी संख्या लाखों से भी अधिक बताई जा रही है, बहुत अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंच रहा है। अब dhruv rathee के इस वीडियो में ऐसा क्या है, तो ये वीडियो जब शुरुआत होता है, शुरुआत होते ही dhruv rathee ये सवाल करते नजर आते हैं कि क्या भारत में लोकतंत्र बचा है। इस वीडियो की शुरुआत ऐसे होती है। इसके बाद ये कई मुद्दों की तरफ इशारा करते हैं। ये कहते हैं कि देश जो है वो one nation one one party की तरफ जा रहा है, इस तरीके का इशारा करते हैं। dhruv rathee इस वीडियो में भारत सरकार की तुलना नॉर्थ कोरिया से भी करते नजर आते हैं। इस वीडियो में dhruv rathee जो है वो देश की तमाम जांच एजेंसियां हैं जैसे ईडी, सीबीआई और उसके कामकाज पर भी सवाल उठाते नजर आते हैं। इस वीडियो का जो अंत होता है उसके अंत में भी dhruv rathee जो है लगातार एक ही सवाल करते नजर आते हैं कि क्या भारत में डेमोक्रेसी का अंत हो चुका है। इस तरीके का सवाल जो है वो dhruv rathee करते हैं। इलेक्शन कमीशन के कामकाज पर भी सवाल उठाते हैं। अब आप ऐसे समझ सकते हैं कि इस पूरे वीडियो में सवाल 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 और सवाल ही नजर आता है और dhruv rathee इतने सवाल उठा दिए जितना विपक्ष नहीं उठा पाया, इस तरीके की बात लोग कह रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि विपक्ष इतने सवाल नहीं किया जितना dhruv rathee ने एक वीडियो में कर डाला है, इस तरीके की बात लोग कह रहे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद सोशल मीडिया पर तरह तरह के रिएक्शन आ रहे हैं। इस वीडियो पर सोशल मीडिया के जो व्यूअर्स हैं वो बटे नजर आते हैं। इस वीडियो को आप ऐसे समझ सकते हैं कि कुछ लोग ऐसे कह रहे हैं कि ये वीडियो जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की छवि जो है वो धूमिल कर रहा है, भारत की छवि गलत दिखाने की कोशिश dhruv rathee ने की है, इसीलिए सरकार को इस वीडियो को हटा देना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सरकार की छवि धूमिल ना हो, इसलिए ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया साइट से हटना चाहिए। इस तरीके की मांग लोग कर रहे हैं। इसके उलट कुछ लोग ऐसे भी हैं जो dhruv rathee के समर्थन में आ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि इतना बेहतरीन वीडियो आज तक नहीं बना है, इस तरीके की बात भी लोग कह रहे हैं। विपक्ष के कुछ नेता हैं जो इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के दौर में उनको इस तरीके की चीजें नहीं नजर आई थी क्या, मतलब कांग-, कांग्रेस का दौर भी याद दिला रहे हैं dhruv rathee को। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो dhruv rathee के इस विवादित वीडियो का पुरजोर समर्थन कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जो काम पत्रकारों को करना चाहिए वो काम dhruv rathee कर रहा है। दस सालों में पत्रकार जितने सवाल नहीं उठा पाया, उससे कम समय में तीस मिनट के अंदर dhruv rathee ने वो सभी सवाल जो हैं वो, वो उठा कर रख दिए हैं। इस तरीके की बात कह रहे हैं, कह रहे हैं कि तीस मिनट के अंदर उन्होंने देश की ऐसी स्थिति बताई है, इस तरीके से बताया है जितना तमाम मीडिया चैनल इतनी संस्थान लेने के बाद, इतनी सुविधाओं लेने, लेने के बाद भी आज तक नहीं उठा पाया है। ये वो सच्चाई है जो पत्रकारों को दिखानी चाहिए थी, लेकिन पत्रकार इन सच्चाई को नहीं दिखा पाया। dhruv rathee तीस मिनट के अंदर ये सब कुछ करके दिखा दिए। लोकतंत्र को मजबूत करने के लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है और dhruv rathee ने इसमें बहुत अच्छा प्रयास किया है, इस तरीके की बात लोग कह रहे हैं। अब आप ऐसे समझिए कि पाँच दिनों से ये मुद्दा ही बना हुआ है, पाँच बी-, पाँच दिनों से लगातार जो लोग हैं वो इस पर बात कर रहे हैं। कोई इसे हट-, हटाने की बात कर रहा है, कोई इसे कह रहा है कि इसे भारत के जन-जन तक पहुंचना चाहिए, लोगों तक पहुंचना चाहिए, इस तरीके की बात जो है वो लोग कह रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि dhruv rathee ने पहले कोई ऐसा वीडियो बना दिया है जिस पर लेकर इतना विवाद हो रहा है, तो ऐसा नहीं है। dhruv rathee इससे पहले भी ऐसे कई वीडियोस बना चुके हैं जो विवादों में रहा है। जब केरला स्टोरी नाम की एक फिल्म आई थी, इस पर भी इन्होंने एक वीडियो अपलोड किया था और कहा था कि देश जो है वो इस्लामोफोबिया नाम की कॉन्स्पिरेंसी जो है वो थ्योरी गढ़ने की कोशिश कर रहा है, उसे प्रमोट करने का आरोप जो है उन्होंने लगाया था। ले दे के लब्बो लुबाब ये है कि वो ये बताने की कोशिश कर रहे कि कर रहे थे कि देश में जो है वो इस्लामोफोबिया नाम की थ्योरी गढ़ने की कोशिश जो है वो हो रही है। इस तरीके के बाद कश्मीर के मुद्दे पर भी इन्होंने एक वीडियो बनाया था जिसको लेकर काफी विवाद हुआ था और ये विवाद सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने खुद उनके इस वीडियो को डिलीट कर दिया था। उन्होंने ये कहा था कि dhruv rathee ने कश्मीर के नक्शे के साथ छेड़छाड़ की है, इसलिए उनके वीडियोस को हटाया जाता है। इसके बाद उन्होंने डाबर कंपनी का एक जो प्रोडक्ट था उसको लेकर एक वीडियो बनाया था। ये वीडियो जो वीडियो का जो मामला है वो कोर्ट तक पहुंच गया था। तो ऐसा नहीं है कि dhruv rathee पहली बार कोई वीडियो बनाए हैं और जो मुद्दा बना हुआ है, इससे पहले भी इनके कई ऐसे वीडियोस हैं जो मुद्दा बनते ही रहते हैं, इस पर बातचीत होती ही रहती है। इस तरीके की बात। अपनी वीडियो की शुरुआत में dhruv rathee Bhajpa समर्थकों से अनुरोध करते हुए कहते हैं कि साहब प्रेम को दरकिनार रख के, भाजपा के प्रेम को दरकिनार रख के आप आंखें खोलकर मेरा वीडियो देखिए। और वीडियो देखने के बाद जो है dhruv rathee की ट्रोलिंग भी खूब हो रही है, उन पर पर्सनल अटैक भी किया जा रहा है। सोशल मीडिया साइट एक्स पर आकर अपनी पर्सनल ट्रोलिंग को लेकर dhruv rathee ने ये कहा, क्या कहा वो सुनिए। उन्होंने कहा कि सभी भाजपा समर्थकों से मेरा एकमात्र अनुरोध है, कृपया खुले दिमाग से एक बार पूरा वीडियो देखें। मुझ पर व्यक्तिगत हमले से ध्यान भटकाने वाली बात है। इस तरीके की बात अगर वास्तव में वो देश की परवाह करते हैं और असली मुद्दे पर गंभीर हैं तो जागो। इस तरीके की बात उन्होंने सोशल मीडिया साइट एक्स पर आकर लिखी। वीडियो जारी होने के बाद बहुत से ऐसे लोग हैं जो लगातार ये कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारत की प्रतिष्ठा पर नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, इसलिए इस वीडियो को डिलीट कर देना चाहिए। एक पक्ष लगातार वीडियो डिलीट करने की मांग कर रहा है और दूसरा पक्ष लगातार उनके समर्थन में डटा हुआ है। उनका ये मानना है कि भारत के भारत के लोकतंत्र के लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है और ये कहीं ना कहीं लोगों के जनमानस को भी प्रभावित कर रहा है, ये लोगों को जागरूक कर रहा है, एजुकेट कर रहा है, इसलिए इस वीडियो को नहीं हटाना चाहिए और लोगों तक पहुंचना चाहिए इस तरीके की बात। और मेरा आप लोगों से कहना है कि अगर आपने ये वीडियो अब तक नहीं देखा है और इस मुद्दे पर अपनी कोई राय बना रहे हैं कहीं अलग से कुछ पढ़कर, तो आपसे निवेदन है कि आप जाइए वीडियो देखिए, उसके बाद अपनी राय जो आपकी बनती है वो ज़रूर आकर हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें बताइएगा कि आप इस वीडियो को देखने के बाद क्या समझ पाए हैं, क्या कुछ आपको समझ में आया, आपकी क्या राय बनी है, वो कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर लिखिएगा। जब आप इस वीडियो को देखते हैं तो इसमें dhruv rathee कई सवाल उठाते हैं और वो कई एग्जाम्पल के तहत अपनी बात को पेश करने की कोशिश करते हैं। पहले वो सवाल उठाते हैं, उसके बाद वो बताते हैं कि मैं ये सवाल क्यों उठा रहा हूँ। इसके एग्जाम्पल में वो कई वीडियोस और कई तथ्य जो है वो पेश करते हैं। अब मेरा ये मानना है कि जो लोग dhruv rathee को गलत तरीके से ब्लेम कर रहे हैं, उन पर पर्सनल अटैक कर रहे हैं, उनको गलत बोल रहे हैं, उनसे मेरे को उनसे मेरे ये एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से dhruv rathee ने तर्क सहित सवाल उठाए हैं उसी तरीके से उन पर पर्सनल अटैक ना करके जिस तरीके से उन्होंने सवाल उठाया है, जिस तरीके से उन्होंने एग्जाम्पल देकर अपनी बातों को रखा है, जो लोग उन पर पर्सनल अटैक कर रहे हैं उन्हें जवाब देने का अंदाज जो है वो गलत है। उनको भी उसी अंदाज में जवाब देना चाहिए जैसे dhruv rathee ने सवाल उठाया है। पर्सनल अटैक से अच्छा है कि उनके सवालों का जवाब उस तरीके से दिया जाए जैसे वो सवाल उठाते हैं। बाकी आप क्या कहना चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। dhruv rathee को आपने इससे पहले देखा है नहीं देखा है ये भी हमें ज़रूर बताइएगा। इस मुद्दे के वायरल होने के बाद आप dhruv rathee को जानते थे या इससे पहले जानते थे ये हमें ज़रूर बताइएगा। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं। अब जो उन्होंने सवाल उठाया है उस पर आपकी क्या राय है ये भी हमें लिखकर बताइएगा। धन्यवाद।